हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बैक नेक डिज़ाइन शेयर करूंगी जिसे हम सिल्क के फैब्रिक पे बनाएंगे। तो देखिए, ये मेरे दो कलर में फैब्रिक है, तो इसमें हम पिंक कलर का ब्लाउज़ रखेंगे और जो फ्रोजी कलर है उससे हम इस पर डिज़ाइन बनाएंगे। तो देखिए, हमने हमारे नाप के अकॉर्डिंग ब्लाउज़ का जो अस्तर है उसको कट करके रखा हुआ है। आप भी इस तरीके से अपने ब्लाउज़ का जो अस्तर है उसको कट कर लीजिए। अब मैं इसका मेज़रमेंट बता देती हूँ आपको, हमने इसको किस तरीके से कट किया है। तो देखिए, हमारे ब्लाउज़ की जो लंबाई है वो फिफ्टीन इंच है, तो हमने उसमें वन इंच प्लस करके सिक्सटीन इंच लिया है। सिक्स इंच का हमने शोल्डर लिया है और सिक्स इंच का हमने आर्म होल लिया है। अब देखिए, चेस्ट का आपको फोर्थ पार्ट लेना है और मार्जिन आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। अब हम अपने गले की चौड़ाई का नाप लगाएंगे। तो देखिए, जो हम गले की चौड़ाई ले रहे हैं वो थ्री इंच ले रहे हैं। गले की जो लंबाई हम ले रहे हैं, देखिए इस तरीके से आपको रखना है और टेन इंच ले लेना है। गले की लंबाई और चौड़ाई का जो नाप है वो आप अपने अकॉर्डिंग लगाइए। तो देखिए, नीचे से भी हमने तीन इंच ले लिया है। इस तरीके से अब एक आपको बॉक्स बना लेना है। अब देखिए, हम इस पर अपने गले का जो नाप है वो लगाएंगे। तो देखिए, इस तरीके से आपको शेप देना है। तो देखिए, इसी तरीके से आपको इसको सेम बना लेना है और इसको कट कर लेना है। अब देखिए, मेन फैब्रिक को हम इस तरीके से सीधा रखेंगे और उसके ऊपर लाइनिंग वाले पार्ट को रखेंगे इस तरीके से। आप चाहे तो इसको पिनअप करके अच्छे से सेट कर लीजिए। अब देखिए, नीचे की कमर के तरफ से हमको स्टिच करना है, तो दोनों पार्ट को बराबर रखना है आपको और इस तरीके से स्टिच करते हुए जाना है। अब देखिए, अस्तर को इस तरीके से पलटेंगे और ऊपर से एक सिलाई लगा लेना है आपको। अब इसको चारों तरफ से हमको स्टिच कर लेना है ताकि लाइनिंग वाला जो पार्ट है हमारा वो अस्तर से अच्छे तरीके से स्टिच हो जाए। साइड से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको हम कट कर लेंगे। अब देखिए, इसके ऊपर जो हमें डिज़ाइन बनानी है उसके लिए हमने इस तरीके से पेपर पेस्टिंग लिया है। देखिए, इस तरीके से पेपर बकरम के ऊपर आपको अपने ब्लाउज़ को अच्छे से सेट कर लेना है। तो देखिए, इस तरीके से हम पिन लगा देंगे ताकि हमारा मेन फैब्रिक इधर उधर ना हो। अब देखिए, जो हमारा गला है सेम हमको वैसा ही ड्रॉ कर लेना है शेप। तो देखिए, इस तरीके से आपको भी शेप ड्रॉ कर लेना है।
अब देखिए एक शेप हमको इस तरीके से बनाना है अंदर के तरफ। तो यहाँ से हम रखेंगे इस तरीके से और इसको पत्ती का जो शेप होता है वो बना लेना आपको इस तरीके से। देखिए मेन फैब्रिक को हम इस पर से हटा लेंगे। अब देखिए जो हमने गले का पैटर्न ड्रॉ किया है वहाँ से हमको इस तरीके से एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। देखिए इस तरीके से यहाँ से आपको एक इंच एक्स्ट्रा लेना है और नीचे की तरफ हम इसको बिल्कुल देखिए हाफ इंच पे हमको मिला लेना है। तो इस तरीके से आपको शेप बनाना है। अब इसको हमको कट कर लेना है। देखिए आप ध्यान से देखिए, मैंने ऊपर से इसको बिल्कुल बराबर रखा है और नीचे से इसको हाफ इंच हमने ले लिया है। और देखिए अंदर की तरफ हमने जो पत्ती वाला शेप कट किया था उसको भी हमने इस तरीके से कट कर लिया है। अब देखिए हमारा ये जो ब्लाउज़ का मेन फैब्रिक है, इसमें ये जो फ्रोज़ी कलर का हमारा फैब्रिक है, इस पे हमने जो बकरम अभी कट किया है उसको हम पेस्ट कर लेंगे और साइड से हम मैचिंग की पाइपिंग बना के इसको तैयार करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमारे डिज़ाइन को हमको तैयार करना है और साइड से हमने देखिए इस तरीके से मैचिंग की पाइपिंग लगा के इसको तैयार कर लिया है। तो आपको भी इसी तरीके से स्टिच कर लेना है। अब देखिए जो अंदर का फैब्रिक है उसको हमको इस तरीके से कट कर लेना है। अब देखिए जो हमारा मेन फैब्रिक है इसके ऊपर हमको इस तरीके से डिज़ाइन को स्टिच कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से हम अपने डिज़ाइन को बीच के सेंटर से रखेंगे और एक साइड से पहले हम इसको स्टिच करेंगे, फिर दूसरे साइड से इसको स्टिच करेंगे। अब देखिए दूसरे साइड से भी इसको हम स्टिच कर लेंगे। अब देखिए आगे गले के पास भी हमको पाइपिंग लगा के तैयार कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से हमने डेढ़ इंच की और भी पट्टी कट की है और इसको हल्का सा खींचते हुए हम लगाएंगे और देखिए इस तरीके से कट कर लेंगे कपड़े को ताकि हमारा पाइपिंग फिनिशिंग से बन जाए। और इस तरीके से देखिए अंदर की तरफ फोल्ड करते जाना है आपको और पाइपिंग बना लेना है। तो देखिए पट्टी को इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करते जाना है और पाइपिंग बना के तैयार कर लेना है।
तो देखिए इस तरीके से हमारा जो डिज़ाइन है वो बन के तैयार हो गया है। अब देखिए हमने इसमें अंदर की तरफ एक डिज़ाइन और कट किया था, उसको भी हमने इस तरीके से फैब्रिक पे बना के और ऊपर साइड पाइपिंग लगा के इसको तैयार कर लिया है। अब इसको हम बीच के सेंटर से रखेंगे और बराबर सेट करते हुए इसको हमको स्टिच कर लेना है। तो देखिए बिल्कुल बराबर रखते हुए आपको इसको अच्छे से सेट कर लीजिए पहले और उसके बाद इसको स्टिच कर लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ बीच में सेंटर पे इस तरीके से डिज़ाइन बना के तैयार किया है। इसको हम इसको इसमें स्टिच करेंगे। तो आपको भी इस तरीके से पैच बनाकर एक तैयार कर लेना है और बीच के सेंटर पे इसको हम इस तरीके से रखते हुए स्टिच करेंगे। देखिए इस तरीके से आपको स्टिच कर लेना है। तो देखिए इसको हमने अच्छे से स्टिच कर लिया है। अब हम अपने ब्लाउज़ में टक्स डाल के अपने ब्लाउज़ को तैयार करेंगे। तो देखिए हमारा Blousedesign जो है वो बन के तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा आज का ब्लाउज़ का डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में।